Samsung Galaxy F15 versus Moto G34 5G smartphone. भाई दोनों ही स्मार्टफोन अंडर 15,000 देखने को मिल जाते हैं और दोनों ही स्मार्टफोन काफी बेहतरीन स्मार्टफोन है स्पेसिफिकेशन वाइज और प्राइसिंग वाइज। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं दोनों स्मार्टफोन का कंपैरिजन करके, स्पेक्स बेस्ड कंपैरिजन होने वाला है और मैं आपको बताऊंगा अगर आपको इन दोनों ही स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन खरीदना हो तो वो कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकता है, कौन सा स्मार्टफोन आपको वैल्यू फॉर मनी मिलता है, कौन सा स्मार्टफोन प्राइसिंग के हिसाब से आपको best camera quality, best performance, best display and best battery backup provide करवाता है। तो दोस्तों सारी चीजों के बारे में डिटेल में बात करने की कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि मैंने आपको प्राइसिंग के बारे में बताया था, दोनों स्मार्टफोन 10 से 15 हजार के बीच की प्राइसिंग के अंदर देखने जाते हैं, जिसमें शुरुआती वेरिएंट है दोनों ही स्मार्टफोन का अप्रोक्स 11 से 12 हजार के अंदर देखने जाता है एंड एंड वाला वेरिएंट अप्रोक्स आपको 15 हजार तक जाता हुआ देखने को मिल जाता है। तो चलिए अभी हम स्पेक्स की बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की कि कौन कौन से स्मार्टफोन में कौन कौन से स्पेक्स देखने जाते हैं और कैसे देखने जाते हैं। शुरुआत करेंगे लुक एंड डिजाइन से, और लुक एंड डिजाइन की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूं तो सैमसंग गैलेक्सी F15 हमें देखने जाता है, बैक में ग्लोजी बैक के साथ देखने जाता है, जहां पर ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को जाता है। थोड़ा बॉक्सी डिजाइन यहाँ पर प्रोवाइड करवाने की कोशिश की गई है। और फ्रंट साइड में आता हूं तो यहाँ पर ड्यू ड्रॉप नोच वाला डिजाइन देखने जाता है। काफी मोटे बेजल्स देखने को मिल जाते हैं जो कि इस के यार थोड़े ही लुक को बिगाड़ देते हैं। चिन में भी थोड़े ज्यादा बेजल्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर मैं डिस्प्ले की क्वालिटी की बात करूँ तो वो हमें यहाँ पर काफी अच्छी देखने को जाती है। सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिल जाता है डिस्प्ले का, और यहाँ पर हमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को जाता है। डिस्प्ले की अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ काफी अच्छी है, 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को जाती है, जिससे आउटडोर विजिबिलिटी भी हमें अच्छी खासी देखने को जाती है। अगर आप कोई कंटेंट वगैरह वॉच करोगे तो भाई उस चीज को यहाँ पर आप जरूर इंजॉय करोगे, क्योंकि यहाँ पर जो क्वालिटी आपको मिलेगी ना वो आपको यहाँ पर बिल्कुल बेहतरीन मिल जाएगी। सेकेंडली अगर मैं बात करता हूँ Moto G34 5G smartphone की, तो वो भी यहाँ पर आपको बेहतरीन यहाँ पर डिजाइन प्रोवाइड करवाता है। बैक में वीगन लेदर आपको देखने जाता है, ड्यूल कैमरा सेटअप देखने जाता है। ये स्मार्टफोन एज टू कंपेयर करें सैमसंग गैलेक्सी F15 से थोड़ा पतला आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, हालांकि यहाँ पर भी थोड़ा बॉक्सी डिजाइन ही हमें देखने को जाता है। और फ्रंट साइड में आते हैं तो मिड पंच होल डिस्प्ले देखने को जाती है। यहाँ पर भी अगर मैं बेजल्स की बात करूँ तो एज टू कंपेयर करें सैमसंग F15 से थोड़े कम बेजल्स यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, मिड पंच होल डिस्प्ले है, लेकिन यहाँ पर जो डिस्प्ले है ना वो आईपीएस एलसीडी पैनल के साथ मिलती है और रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को जाता है। और ब्राइटनेस भी अगर मैं बात करूं इसकी F15 से तो थोड़ी कम देखने को जाती है, लेकिन फिर भी आउटडोर विजिबिलिटी है आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। तो ये थी दोनों ही स्मार्टफोन की डिस्प्ले जो कि मैंने आपको दिखाई और डिजाइन आपको दिखाया। डिजाइन आप बताना आपको कौन से स्मार्टफोन का अच्छा लगा। लेकिन अगर मैं बात करूं डिस्प्ले की, देखो यार लुकिंग वाइज नो डाउट Moto G34 की डिस्प्ले ना हमें अच्छी देखने को मिल जाती है। लेकिन हम बात करते हैं क्वालिटी वाइज तो नो डाउट यार F15 की डिस्प्ले हमें काफी बेटर देखने को जाती है। जो डिस्प्ले के कलर्स है वो हमें सैमसंग गैलेक्सी F15 में काफी अच्छे देखने मिलेंगे एज टू कंपेयर करें Moto G34 5G smartphone से। अभी चल पड़ते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कैमराज की तरफ। और कैमरा की बात करूं तो सैमसंग गैलेक्सी F15 हमें प्रोवाइड करवाता है ट्रिपल रियर कैमरा, जहां पर प्राइमरी कैमरा है वो हमें देखने जाता है 50 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी कैमरा देखने जाता है वो 5 मेगापिक्सल का एंड थर्ड है 2 मेगापिक्सल का देखने जाता है। सेल्फी की अगर मैं बात करता हूं, सेल्फी की अगर मैं बात करता हूं तो 13 मेगापिक्सल की यहाँ पर आपको सेल्फी देखने को मिल जाती है। जबकि बात करता हूं दूसरी तरफ Moto G34 5G smartphone की, तो यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का ड्यूल रियर कैमरा देखने को जाता है, जिसमें हमें प्राइमरी कैमरा है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है 50 मेगापिक्सल का एंड सेकेंडरी लेंस है वो हमें यहाँ पर 2 मेगापिक्सल का देखने को जाता है। जबकि सेल्फी की बात करता हूं तो वो यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल की देखने को मिल जाती है। देखो वैसे तो दोनों स्मार्टफोन है ना प्राइसिंग के हिसाब से अच्छी कैमरा क्वालिटी प्रोवाइड करवाते हैं, लेकिन चूंकि हमें इन दोनों स्मार्टफोन का कंपैरिजन करना है और इन दोनों ही स्मार्टफोन में से एक स्मार्टफोन चूज करना है कैमरा के मामले में, तो मैं आपको दोनों स्मार्टफोन के कुछ कैमरा सैंपल्स यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा हूं। और यहाँ पर आपको ज्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा दोनों ही स्मार्टफोन के कैमराज में, लेकिन स्पेशली अगर आप यहाँ पर अल्ट्रा वाइड सोर्स देखोगे ना तो वो आपको सैमसंग F15 में अच्छे देखने जाते हैं। और वहीं अगर मैं नॉर्मल सोर्स की बात करूं तो वहां पर भी ज्यादा डिफरेंस नहीं है, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में कहा था, लेकिन कुछ हद तक आपको F15 में अच्छे कैमरा सोर्स देखने मिलेंगे। स्पेशली अगर मैं डे लाइट की बात करूं तो दोनों ही स्मार्टफोन काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन लो लाइट में दोनों ही स्मार्टफोन के कैमराज है ना स्ट्रगल करते हुए देख मिलेंगे, चाहे मैं कैमरा रियर कैमरा की बात करूं या मैं बात करूं सेल्फी कैमरा की। तो ओवरऑल अगर मैं कुछ हद तक भी अगर बात करूं तो सैमसंग गैलेक्सी F15 का कैमरा यहाँ पर विन हो जाता है। फाइनली अभी बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस की। परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूं सैमसंग गैलेक्सी F15 हमें देखने को मिल जाता है मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 चिपसेट के साथ। और दूसरी तरफ अगर मैं Moto G34 5G smartphone की बात करूं तो ये हमें देखने को जाता है स्नैपड्रैगन के 695G chipset के साथ। दोनों ही जो स्मार्टफोन है अपनी अपनी प्राइसिंग के हिसाब से बेहतरीन चिपसेट के साथ आते हैं। दोनों ही चिपसेट्स की अगर मैं बात करूं जो कि मैंने अभी आपको बताए हैं काफी अच्छे हमें देखने को मिल जाते हैं और दोनों के ही मैं एंटूटू बेंचमार्क स्कोर है आपको हमारी डिस्प्ले पर यहाँ पर दिखा रहा हूं। तो दोनों ही स्मार्टफोन के एंटूटू बेंचमार्क स्कोर में आप देखोगे ना तो बेशक आपको कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, लगभग सेम ही स्कोर दोनों ही यहाँ पर चिपसेट हमें करते हुए देखने को मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर मैं कुछ हद तक अगर मैं बात करूँ ना तो Moto G34 5G का जो चिपसेट है I mean Snapdragon का 695 वो थोड़ा है बेटर स्कोर करता हुआ देखने को जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूं रियल लाइफ की तो वहां पर अगर आप दोनों स्मार्टफोन में Gaming करोगे तो आपको कोई भी ज्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन चूंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कंपैरिजन की और इनमें से एक स्मार्टफोन चूज करना है तो यहाँ पर मैं बात करूंगा Moto G34 थोड़ा बेटर यहाँ पर परफॉर्म करता हुआ देखने मिलेगा। लास्ट में फाइनली अगर मैं बात करूं Battery बैकअप की तो सैमसंग गैलेक्सी F15 हमें देखने जाएगा सिक्स थाउजेंड एम एच की Battery के साथ, जहां पर 25 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने मिलेगा और ये चार्जर आपको बॉक्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, इतना मैं आपको पहले ही बता देता हूं।
दूसरी तरफ अगर मैं बात करता हूँ Moto G34 5G smartphone की, तो ये 5000 mAh की Battery के साथ देखने जाता है और यहाँ पर 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने जाता है और यहाँ पर 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही देखने मिलेगा। तो नो डाउट यार यहाँ पर हमें सीधा सीधा फर्क देखने को मिल जाता है। जो चार्जिंग स्पीड है वो भी यहाँ पर हमें जो Samsung Galaxy F15 में अच्छी देखने मिल जाती है और जो Battery बैकअप आपको मिलेगा वो भी Samsung Galaxy F15 में ही अच्छा देखने मिलेगा। तो ये थी दोस्तों सारी चीजें दोनों स्मार्टफोन के बारे में जो कि मैंने आपको बताई। I think आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और आपको स्पेक्स को देखने के बाद ये भी समझ में आ गया होगा कि हमें इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए। अगर आपके माइंड में अभी भी नहीं आया कि हमें इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन खरीदना चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपकी हेल्प यहाँ पर कर देता हूँ। देखो यार वैसे तो हर एक चीज में दोनों ही स्मार्टफोन की काफी तगड़ी टक्कर होती हुई देखने जाती है, चाहे दोस्तों मैं बात करूं कैमरा की, परफॉर्मेंस की या Battery बैकअप की। लेकिन अगर देखो मैं डिजाइन वाइज आपको बता देता हूं, आप ही चूज कर लेना, आपको मिड पंच होल वाला डिजाइन चाहिए या ड्यू ड्रॉप नोच वाला डिजाइन चाहिए। मैं स्पेक्स के बेस पर आपको बता देता हूं कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है। देखो अगर मैं स्पेक्स को देखते हुए इन दोनों स्मार्टफोन से एक स्मार्टफोन चूज करने को कहूँ ना, तो no doubt Samsung Galaxy F15 थोड़ा बेटर हमें देखने जाता है, क्योंकि भाई प्राइसिंग के हिसाब से सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने जाती है जो कि अपने आप में उसको खास बना देती है। सिक्स थाउजेंड एम एच की Battery देखने जाती है जो कि काफी अच्छी बात है और काफी अच्छा खासा Battery बैकअप हमें प्रोवाइड करवा देती है। एंड कैमरा एंड परफॉर्मेंस भी स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाती है। और चलो सिक्योरिटी पैच अपडेट तो हमें दोनों ही स्मार्टफोन में लगभग सेम ही देखने जाते हैं। तो यहाँ पर जो है ना फीचर्स वाइज अगर मैं बात करूं तो आपको Samsung Galaxy F15 choose करना चाहिए, लेकिन अगर आपको डिजाइन पसंद नहीं आता है F15 का तो नो डाउट यार आप Moto G34 5G की तरफ जा सकते हो। तो अभी आप बताना आप इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन से स्मार्टफोन को चूज करने वाले हो। तो ये था दोस्तों छोटा है कंपेरिजन वीडियो जो कि मैंने आपको बताया। कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना, और अगर आपके माइंड में कोई भी अभी भी क्वेश्चन रहता तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।